भारत के बढ़ते सामर्थ से, भारत में बढ़ते एक्ता के भाव से, कुछ ताकत हैं, कुछ विक्रुत विचार, कुछ विक्रुत मानसिकता हैं, कुछ ऐसी ताकतें, बहुत परेशान हैं, भारत के भीतर, और भारत के बहार भी, ऐसे लोग, भारत में अस्थिरतां, भारत में अराग्द्यक्तां, फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, वो भारत के आर्थिक हितों को चोट पहुंचाने में जुटी हैं, वो ताकतें चाहती हैं, कि दुनिया भर के नेशकों में गलत संदेश जाएं, भारत की नेगेटिव छबी उपरें, ये लोग भारत की सेनाओं तक को टार्गेट करने में लगे हैं, मिसिन्फर्मेशन केंपेंज चलाए जा रहे हैं, सेनाओं में अलगाओं पैदा करना चाहते हैं, ये लोग भारत में जात पाँच के नाम पर विवाजन करने में जूटे हैं, इनके हर प्रयास का एक ही मकसद है, भारत का समाज कमजोर हो, भारत की एकता कमजोर हो, ये लोग कभी नहीं चाहते कि भारत विक्सित हो, क्योंकि कमजोर भारत की राजनिती, गरीब भारत की राजनिती ऐसे लोगों को सूट करती हैं, पाँच पाँच दसक तक इसी गंदी गिनोनी राजनिती देश को दुरुबल करते हुए चलाई गई हैं, इसलिए ये लोग सम्मिधान और लोगतंत्र का नाम लेते हुए, भारत के जन जन के बीच में भारत को तोड़ने का काम कर रहे हैं, अर्बन नक्सलियों के इस गट गोड़ को, इनके गट जोड़ को हमें पहचानना ही होगा, और मेरे देशवाचियों, जंगलों में पनपा नक्सलवाद, बंबंदूग से आदिवाची नवजवानों को गुम रहा करने वाला नक्सलवाद, जैसे जैसे समाप्त होता गया, अर्बन नक्सल का नया मोडल उभरता गया, हमें देश को तोड़ने के सपने देखने वाले, देश को बर्बाद करने की विचार को ले करके चलने वाले, मुह पर जूठे नकाब पहने हुए लोगों को पहचानना होगा, उनसे मुकाबला करना ही होगा, साथियों, आज हालत ये हो गई है, कि आज कल एकता की बात करना तक गुना बना दिया गया है, एक समाय था, जब हम बड़े गर्व के साथ, स्कूल, कॉलेज में, गर्व में, बाहर, सहज रुप से, एकता के गीत गाते थे, जो पुराने लोग है, उनको पता है, हम क्या गीत गाते थे, गाते थे, हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भासा, चाहे अनेक है, ये गीत गाये जाते थे, आज की तारीख में, कोई ये गीत गायेगा, तो उसको अर्मन नक्सलों की जमात, गालियां देने का मोका पकड़े लेगी, और आज को अगर कह दें, कि एक है, तो सेफ है, तो ये लोग, एक है, तो सेफ है, उसको भी, गलत तरीके से परिभासित करने में लगेंगे, जो लोग, देश को तोड़ना चाहते हैं, जो लोग समाज को बांटना चाहते हैं, उन्हें, देश की एकता अखर रही है, और इसलिए मेरे देश वाजियों, हमें ऐसे लोगों से, ऐसी विचारों से, ऐसी प्रवृत्ती से, ऐसी वृत्ती से, पहले से भी जादा सावधान होने की जरुरत है, हमें सावधान रहना है, साथियों, हम सब सरदार सहाब को, उनके विचारों को, जीने वाले लोग हैं, सरदार सावध कहते थे, भारत का सबसे बड़ा लक्ष, एक जूट और मजबूती से जुड़ी, सक्ती बनने का होना चाहिए, हमें याद रखना है, हिंदुस्तान विवितता वाला देश है, हम विवितता को सलिब्रेट करेंगे, तब ही एक ता मजबूत होगी, आने वाले पचीज साल, एक ता के लिहाद से, बहुत ही महत्वपून है, इसलिए एक ता के इस मंत्र को हमें कभी भी कमजोर नहीं पढ़ने देना है,